नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या WhatsApp कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civil है।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for exams में। दोस्तों, uttar pradesh special GS series का यह पांचवा वीडियो है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, 5 जनवरी 2024 से UPPCS pre 2024 के लिए जो है हमारा नया पेड ग्रुप शुरू हुआ है, जिसमें जो है उतना ही मटेरियल दिया गया है जिससे पढ़ के आप आराम से प्री निकाल सकते हैं। पूरा मटेरियल शॉर्ट करके जो है टोटल 844 पेज में कर दिया गया है। अगर आप पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये नंबर दिए गए हैं, यहाँ पे आप कॉल या WhatsApp करके जो है पेड ग्रुप की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो ये वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं आज का पहला प्रश्न। कौन सा कथन उत्तर प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था राज के संदर्भ में सही है? आपके सामने दो स्टेटमेंट दिया गया है। उत्तर प्रदेश में पंचायती राज अधिनियम 1947 में अस्तित्व में आया। उत्तर प्रदेश में क्षेत्र पंचायत एवं जिला पंचायत अधिनियम 1961 में पारित किया गया था। आपके सामने चार ऑप्शन दिया गया है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। दोनों स्टेटमेंट जो है वह सही है। पंचायत राज अधिनियम जो है 1947 में अस्तित्व में आया और क्षेत्र पंचायत एवं जिला पंचायत अधिनियम जो है वह 1961 में पारित हुआ था। राजा टोडरमल भूलेख प्रशिक्षण एवं सर्वेक्षण संस्थान उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? रायबरेली, बागपत, हरदोई, शामली। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, हरदोई जिले में स्थित है राजा टोडरमल भूलेख प्रशिक्षण एवं सर्वेक्षण संस्थान। और यहाँ पर जो है प्रशिक्षण प्रदान किया जाता है भूलेख से संबंधित। तो इसका ऑप्शन सी जो है वह सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जिलों को जो है क्षेत्रफल की दृष्टि से जो है इनको अवरोही क्रम में जो है सजाना है। लखीमपुर खीरी, सीतापुर, हरदोई, सोनभद्र। इसमें जो है सबसे बड़ा जिला जो है क्षेत्रफल के आधार पर सबसे पहले जो है वो आपका लखीमपुर खीरी है। दूसरे स्थान पर जो है दूसरा सबसे बड़ा जिला जो है वह सोनभद्र है और तीसरा जो है हरदोई है और चौथे जो है सीतापुर है। तो यानी 1, 4, 3 और 2, ऑप्शन ए जो है वह सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। संकिसा बौद्ध स्थल उत्तर प्रदेश में किस किस जिले में स्थित है? लखनऊ, फर्रुखाबाद, संत कबीर नगर, सीतापुर। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, संकिसा बौद्ध स्थल जो है वह फर्रुखाबाद में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। 1575 में अकबर द्वारा इबादत खाना का निर्माण कहाँ करवाया गया था? अजमेर में, आगरा, फतेहपुर सीकरी, इलाहाबाद। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, फतेहपुर सीकरी में आगरा ने उन्नीस सौ पचहत्तर, सॉरी, सत्रह, पंद्रह सौ पचहत्तर में इसका निर्माण कराया था इबादत खाना का। और इसका जो उद्देश्य था वह विभिन्न धर्मों के जो धर्मगुरु हैं उनको ये यहाँ बुलाकर उन धर्मों पर जो है चर्चा करने के लिए यह इबादत खाना का निर्माण करवाया था अकबर ने। और कब कराया था? 1575 में। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अवध के किस नवाब ने राज्य की राजधानी फैजाबाद से लखनऊ स्थानांतरित कर दी थी? आपके सामने चार ऑप्शन दिया गया है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। अवध के चौथे नवाब आसफुद्दौला ने जो है वह 1775 में 1775 में अवध की राजधानी जो है वह फैजाबाद से हटाकर लखनऊ कर दी थी। और अंतिम अवध के जो अंतिम नवाब थे वह वाजिद अली शाह थे। वाजिद वाजिद अली शाह जो है अवध के अंतिम नवाब थे। तो इसका ऑप्शन बी जो है वह सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। उत्तर प्रदेश को चार छोटे प्रदेशों में बांटने का प्रस्ताव उत्तर प्रदेश विधानसभा में कब पारित किया गया था? 2008 में, 2009 में, 2010 में, 2011 में। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, 2011 में 22 नवंबर को 22 नवंबर को मायावती सरकार ने एक प्रस्ताव लाया विधानसभा में जो उत्तर प्रदेश को चार भागों में बांटता था और इसे पारित किया गया था 2011 में। और यह जो है उत्तर प्रदेश को चार भागों में बांटता था, जो एक अवध प्रदेश होता, अवध, दूसरा जो है बुंदेलखंड प्रदेश होता, तीसरा पूर्वांचल और चौथा जो है वह पश्चिम प्रदेश होता। ये इन चार राज्यों में जो राज्यों में जो बांटा जाता उत्तर प्रदेश को। इसका ऑप्शन डी जो है वह सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। उत्तर प्रदेश राज्य का निम्नलिखित में से कौन सा जिला एका आंदोलन से प्रभावित नहीं रहा था? हरदोई, बाराबंकी, सीतापुर, मेरठ। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, मेरठ जिला जो है वह एका आंदोलन से प्रभावित नहीं हुआ था। हरदोई, बाराबंकी, सीतापुर के जो किसानों ने इस आंदोलन में भाग लिया था और इसके जो नेतृत्वकर्ता थे वह मदारी पासी और सहदेव थे और यह आंदोलन 1921 में शुरू हुआ था। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। कर्मा नृत्य मुख्यतः उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में आयोजित किया जाता है? ब्रज क्षेत्र, सोनभद्र क्षेत्र, पूर्वांचल क्षेत्र, अवध क्षेत्र। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, सोनभद्र क्षेत्र जो है सोनभद्र और मिर्जापुर। मुख्यतः जो है सोनभद्र और मिर्जापुर में जो है कर्मा नृत्य खरवार खरवार जनजाति द्वारा आयोजित किया जाता है। इसका ऑप्शन बी जो है वह सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। हड़प्पा सभ्यता का स्थल मांडी उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? मेरठ, गाजियाबाद, झांसी, मुजफ्फरनगर। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, मुजफ्फरनगर में स्थित है हड़प्पा सभ्यता स्थल जो है मांडी, उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में। और इसको आप मांडा मत समझ लीजिएगा, मांडा जो है वह जम्मू कश्मीर में स्थित है, जम्मू कश्मीर में स्थित है। और यह भी जो है हड़प्पा सिंधु सभ्यता स्थल है। तो इसका ऑप्शन डी जो है वह सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। उत्तर प्रदेश सरकार ने गैर पारंपरिक ऊर्जा विकास एजेंसी नेडा की स्थापना कब की थी? उन्नीस सौ तिरानवे में, उन्नीस सौ तिरासी में, उन्नीस सौ अट्ठासी, उन्नीस सौ छियानवे में। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, अप्रैल उन्नीस सौ तिरासी में जो है यूपी नेडा की स्थापना हुई थी। तो इसका ऑप्शन बी जो है वह सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। उत्तर प्रदेश में कितने सेज विशेष आर्थिक जोन है? चौदह, उन्नीस, पच्चीस, इकतीस। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। वर्तमान में जो है उत्तर प्रदेश में कुल इकतीस सेज जोन है, विशेष आर्थिक क्षेत्र। तो इसका ऑप्शन डी जो है वह सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। भारत का एकमात्र जिला कौन सा है जिसकी सीमा चार राज्यों से मिलती है? ललितपुर, सोनभद्र, बलिया, गोरखपुर। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। सोनभद्र जो है वह चार राज्यों के साथ सीमा साझा करता है। चार राज्य कौन कौन से हैं? एक मध्य प्रदेश हो गया आपका, बिहार हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया और झारखंड। इन चार राज्यों के साथ जो है सोनभद्र जो है सीमा साझा करता है और यह भारत का एकमात्र जिला जो है जो चार राज्यों के साथ सीमा साझा करता है। तो इसका ऑप्शन बी जो है वह सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। उत्तर प्रदेश के जिलों को जो है एक जिला एक खेल के साथ जो है सुमेलित करना है। उत्तर प्रदेश सरकार ने दिसंबर, दिसंबर 2022 में 2022 में वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तर्ज पर जो है एक जिला एक खेल शुरू किया है, योजना शुरू किया है। और इसमें जो है फुटबॉल जो है वह हाथरस का एक जिला एक खेल है और तीरंदाजी जो है आपका यह आपका सोनभद्र और ललितपुर का है। बॉक्सिंग जो है वह बुलंदशहर एवं कुशीनगर का है और टेबल टेनिस जो है वह आगरा और कानपुर का है। तो यानी एक दो सॉरी दो एक तीन चार, इसका ऑप्शन डी जो है वह सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश राजमार्ग भू नियंत्रण अधिनियम कब पारित किया गया था? 1945, उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ इक्यावन। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, दिसंबर 1945 में उत्तर प्रदेश राजमार्ग भू नियंत्रण अधिनियम पारित किया गया था। तो इसका ऑप्शन ए वाला है सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सम्मिलित नहीं है? चार खिलाड़ियों के नाम दिए गए हैं और वो किस खेल से संबंधित हैं, उनका कौन सा युग्म सही सम्मिलित नहीं है आपको ये बताना है। मोहम्मद शमी जो है वह क्रिकेट से संबंधित है और हाल ही में इनको जो है अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और प्रियंका गोस्वामी जो है यह पैदल चाल जो होती है, स्टेप चाल, जो ये लोग कई घंटे घंटे तक चलते हैं और रिकॉर्ड बनाते हैं। प्रियंका गोस्वामी जो है यह मुजफ्फरनगर की हैं। प्रियंका गोस्वामी जो है यह मुजफ्फरनगर की हैं, मुजफ्फरनगर की है। और मोहम्मद शमी जो है ये आपके अमरोहा जिले के हैं, अमरोहा जिले के हैं और यह क्रिकेटर हैं। प्रियंका गोस्वामी जो है पैदल चाल हैं और मेघना सिंह जो है यह क्रिकेटर है, यह बैडमिंटन खिलाड़ी नहीं है, यह क्रिकेटर हैं, महिला क्रिकेटर हैं। और यह जो है बिजनौर की हैं, बिजनौर की हैं। और अन्नू रानी जो है यह जेवलिन थ्रोवर हैं और यह जो है मेरठ की हैं, मेरठ की हैं। तो इसका सी वाला ऑप्शन जो है वह सही सुमेलित नहीं है। मेघना सिंह जो है वह क्रिकेटर है, बैडमिंटन खिलाड़ी नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? मोती झील जो है कानपुर में स्थित है, औंधी झील जो है वह वाराणसी में स्थित है, लिल्लौर झील जो है यह प्रयागराज में नहीं, यह जो है बरेली में स्थित है, बरेली में स्थित है लिल्लौर झील। और अलवारा झील जो है यह कौशाम्बी में स्थित है। तो इसका ऑप्शन सी जो है वह सही सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले में न्यूनतम 10 की जनसंख्या वृद्धि दर्ज, वृद्धि दर दर्ज की गई? न्यूनतम पूछा जा रहा है। गौतम बुद्ध नगर, गाजियाबाद, हमीरपुर, कानपुर नगर। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, कानपुर नगर में जो है जनगणना 2011 के अनुसार 10 की वृद्धि दर्ज की गई है सबसे कम, और यह जो है नौ दशमलव सात परसेंट रहा है। दस की वृद्धि दर जो रहा है वह नौ दशमलव सात परसेंट रहा है कानपुर की। और सबसे अधिक जो है वह गाजियाबाद की, सॉरी गौतम बुद्ध नगर की, यह उनचास प्रतिशत रही, उनचास प्रतिशत। और दूसरे नंबर पर जो है वह आपका गाजियाबाद रहा इकतालीस प्रतिशत के साथ, दस की वृद्धि यहाँ पर दर्ज की गई। तो इसका ऑप्शन डी जो है वह सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी उत्तर प्रदेश में नहीं प्रवाहित होती है? सोन नदी, हिंडन नदी, लूनी नदी, राप्ती नदी। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, लूनी नदी जो है यह उत्तर प्रदेश में नहीं प्रवाहित होती है। और यह जो है लूनी नदी राजस्थान में अरावली पर्वत की पुष्कर घाटी से जो है यह निकलती है और गुजरात के रण में जो है वह विलुप्त हो जाती है। तो इसका ऑप्शन सी जो है वह सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। इंदिरा गांधी नक्षत्रशाला उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? कानपुर, वाराणसी, गाजियाबाद, लखनऊ। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, लखनऊ में स्थित है इंदिरा गांधी नक्षत्रशाला। तो इसका ऑप्शन डी जो है वह सही है। दोस्तों आज की वीडियो में समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।